आज हम सीखेंगे प्लांटी जगत तथा इस जगत के उपवर्गों ठालोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बारे में चलिए पहले प्लांटी जगत जिसे वनस्पती जगत भी कहते हैं के बारे में चर्चा करें इस जगत में सभी स्वपोशी जीव यानि आटोट्रोफ्स आते हैं जो क्लोरोफिल के सहायता से प्रकाश संसलेशन यानि फोटोसिंतसिस करते हैं और अपना भोजन स्वयम बनाते हैं सभी पादप प्लांटी जगत के सदस्य हैं वे सभी बहुकोशिक जीव यानि मल्टी सेलूलर और्गानिजम्स है जो युकेरियोटिक कोशिकाओं से बने हुए हैं अर्थात कोशिकाओं में सुसंगठित केंद्रक यानि वेल डेफाइन नुकलियस और जिल्लिबद कोशिकांग यानि मेंब्रेन बाउंड और्गिनल्स है इनमें कोशिका बित्ती यानि सेल्वॉल उपस्थित होती है जो मुख्यतह सेलूलोस से बनी होती है इनके शरीर में विभिन्नकारिय उतको यानि टिश्यूस के द्वारा पोर्ण किये जाते है क्लोरोफिल उपस्थित होने के कारण इस वर्ग के अधिकांच जीव सोपोशी होते है लेकिन इनमें से कुछ जीव अंतह विशम पोशी यानि हीटेरो ट्रॉफ्स भी होते है इन में से कुछ जीव लेंगिक जनन से यानि sexual reproduction से तो कुछ अलेंगिक जनन से यानि ए-sexual reproduction से संतत्ति उत्पन करते हैं चलिए अब प्लांटी जगत का वर्गी करण समझे वर्गी करण का पहला स्तर हम इस आधार पर बनाते हैं कि पादप के शरीर के प्रमुख भाग पूर्ण रूप से विकसित यानि developed या विभेदित यानि differentiated है या नहीं वे पादप जिनका शरीर बिना विभेदन के है थैलोफाइटा इस उपवर्ग में रखे जाते हैं अगले स्तर का निर्मान पादपों के शरीर में जल और अन्यपदार्थों के परिवहन के लिए विशिष्थ उतक है या नहीं इस आधार पर किया जाता है वे पादप जिनके शरीर में सन्वहन यानि सर्कुलेशन के लिए विशिष्ट उतक नहीं है इन्हें ब्रायोफाइटा इस उपवर्ग में रखा जाता है इन पादपो को जिनमें सन्वहन उतक उपस्थित है को बीज यानि सीड धारन करने की शमता के आधार पर वर्गिकरित किया जाता है बीज रहित पादपो यानि सीडलस प्लांट को टेरिडुफाइटा इस उपसमूह में रखा जाता है फिर हम बीज उत्पन करने वाले पादपो का वर्गिकरन बीज फल के अंदर है या बाहर है इस आधार पर करते हैं वेपादप जिनका बीज फलों के बाहर विकसित होता है यानि खुली अवस्था में होता है नगन बीजी अनावरुत बीजी या जिमनो स्पर्म कहलाते हैं तथा वे पादप जिनका बीच फलों के अंदर विकसित होता है यानि बन्दिस्तिती में होता है, आवूरुत बीजी यानि एंजियो स्पर्म कहलाते है। एंजियो स्पर्म का वर्गी करण बीज पत्र यानि कोटिली डॉन्स की संख्या के आधार पर एक बीज पत्री यानि मोनो कॉट्स और द्वी बीज पत्री यानि डाइकॉट्स में किया जा सकता है इन में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा इन तीनों समुहों के पादपों में जननांग अप्रत्यक्ष होते हैं तथा इन में बीज उत्पन करने की शमता नहीं होती इसलिए इन्हें क्रिप्टोगैम्स कहते हैं लेकिन जिमनोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में जननांग पूर्ण रूप से विकसित और विभेदित होते हैं वे लेंगिक जनन से बीज उत्पन करते हैं इसलिए इन समुहों को फैनेरोगैम कहते हैं बीज के अंदर ब्रुन तथा खाद्यपदार्थ होता है ब्रुन नए जीव में विकसित होता है तब उसे पोशन खाद्यपदार्थ से प्राप्त होता है चलिए थैलोफाइटा के बारे में विस्तार से समझे युलोथ्रिक्स, अलवा, कैलेड्रोफोरा, स्पाइरोगैरा, कारा इत्यादी जैसे पादप थैलोफाइटा वर्ग में सम्मिलित होते हैं इनका आकार भी भिन्न होता है कुछ जीव जैसे क्लमाइडोमोनस एक कुशिक होते हैं जिन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी आवश्यक होती है जबकि कुछ जीव जैसे कैल्प बहुत विशालकाय होते हैं इन पादपों की शारिरिक्सन रचना में विभेदन नहीं पाया जाता अर्थात इनमें जड़, तना, पत्ते जैसे भाग विकसित नहीं होते इस वर्ग के सभी पादपों को हम सामान्यतया, शैवाल यानि अलगी कहते हैं ये सभी सामान्यतया जलिय पौदे हैं क्लोरोफिल उपस्तित होने के कारण वे प्रकाश संसलेशन यानि फोटोसंतसिस कर सकते हैं जिससे वे अपना भोजन स्वयम बनाते हैं, अर्थात वे स्वपोशी हैं कुछ शैवाल बहुत छोटे होते हैं और वे जल की सतह पर परत बनाते हैं इन्हें पादप लवक यानि फाइटर प्लांक्टॉन कहा जाता है जल के अलावा थैलोफाइट, नमियुक्त पत्थरों, मिट्टी तथा लकडी में भी पाए जाते हैं इनमें से कुछ पादप जैसे नील हरिच शैवाल कवोको की कुछ प्रजातियों के साथ स्थाई अंतर संबंद बनाती है जो दोनों को विभिनलाब देती है इस संबंद को हम सहजीविता यानि सिंबोयोसिस कहते हैं इनमें जनन की विभिन्न विधिया देखने मिलती है स्पाइरोगायरा में अलेंगिक जनन विखंडन यानि फ्राग्मेंटेशन विधी से होता है क्लेमाइडो मूनस में अलेंगिक जनन विभिन्न विजानू की उत्पत्ती से होता है जिनें जू स्पोर कहते है स्पायरोगायरा, कारा इत्यादी में लेंगिक जनन युग्मकों की निशेचन से होता है अब चलिए ब्रायोफाइटा की चर्चा करें इस वर्ग में लिवर्वर्ट जैसे माक्षिया और मौस जैसे फ्यूनेरिया इत्यादी पादप सम्मिलित होते हैं ये प्रायह पहाडियों में नम तता चायदार शेत्रों में पाये जाते हैं ब्रायोफाइट को प्लांटी जगत के उभैचर ये जलस्थर्चर यानि एमफिबियन्स भी कहते हैं क्योंकि इस वर्ग के पादप स्थल पर रहते हैं लेकिन लेंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर करते हैं इनके शरीर में एक भाग से दूसरे भाग तक जल और अन्यपदार्तों के सन्वहन के लिए उतक नहीं होते वे सतह पर पानी और पोशक तत्वों को अवशोषित करते हैं और कोशिका से कोशिका तक सामगरी पहुचाते हैं इनका शरीर थैलस की तरह होता है और सीधा होता है वह एक कोशिक और बहुकोशिक मूलाब से सबस्ट्रिटम से जुड़ा होता है इनमें मूल, तना और पत्या जैसे विकसित सनरचनाय नहीं होती लेकिन इनके जैसी सनरचनाय आवश्य होती है इसलिए इनका शरीर थेलोफाइट की तुल्ना में अधिक विभेधित होता है इनमें लेंगिक अंग बहु कोशिक होते है नरलेंगिक अंग पुंधानी यानि एंठेरिडियम और मादालेंगिक अंग स्त्रीधानी यानि आर्केगोनियम कहलाता है पुंधानी द्वारा नर्युगमक पुमंग उत्पन होता है जिसे पानी में छोड़ दिया जाता है यहां इसका निशेचन स्त्री युगमक अंड से होकर युगमनज उत्पन होता है इसका रुपांतर सैफरोफाइट में होता है इसके कुछ कोशिकाओं का रुपांतरण विजानू में होता है यह विकसित होकर नया जीव उत्पन होता है अब चलिए टरीडोफाइटा को समझे मारसीलिया, फर्न इत्यादी प्रकार के पादप टरीडोफाइटा में सम्मिलत होते हैं वनस्पती जगत के इस वर्ग में वे सभी पादप सम्मिलत होते हैं जिनका शरीर पूर्ण रूप से जड़, तना तथा पत्तों में विकसित होता है अर्थात पूर्ण रूप से विभेदित होता है तथा इन में शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा आवश्यक तत्वों के सन्वहन के लिए विशिष्ट उतक पाए जाते हैं जिन्हें सन्वहन उतक कहा जाता है जायलंग उतक जल का परिवहन करता है जबकि फ्लोयम उतक भोजन एवं अन्यपधार्थों का परिवहन पादप के एक भाग से अन्यभाग में करता है इन में पुष्प नहीं होते और बीज उत्पन नहीं होते नरलेंगिक अंग पुन्धानी यानि एंठेरिडियम और मादालेंगिक अंग स्त्रीधानी यानि आर्केगोनियम कहलाता है पुन्धानी से पुमानु निकलकर पानी के माध्यम से स्त्रीधानी के मुह तक पहुँचते है स्तिर्धानी में स्थित अंडे का नर्युगमक से निशेचन होकर युगमनज बनता है यह विकसित होकर नया जीव उत्पन होता है तो आज हमने सीखा प्लांटी जगत तथा इस जगत के उपवरगों थालोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बारे में